सो फ्रेंड वल्कम टिवाकार यूट्यूब चैनल फ्रेंड टाटा स्टील के तरफ से जॉब का रिकेर्मेंट लेके आगे हूँ फ्रेशर्स के लिए उपोर्चुनिटिस है जिलोग कम्प्रेटली फ्रेशर्स यहां पर अपलाई कर सकते है जी टी के लिए वेकंशिस यहां दिखने को मिलेगा तरफ मिन तुम्हारा ग्राजुएट इंजिनियर ट्रेंड के लिए वेकंशिस है और मैं फ्रेशर्स के लिए ज्यादा विटी जो इसलिए लेके आते हूँ मेरे को पाता है फ्रेशर्स के टाइम में कैसे स्ट्रागलिंग चलता है तो इसलिए तुमको सेलरी पैकेज भी ज्यादा नहीं मिलता है एजे फ्रेशर्स के टाइम में तुमको सेलरी पैकेज भी ज्यादा नहीं मिलता है और थोड़ा से डिट्ल्स में इन इस फीडियो में डिस्कस करने वाले है जैसे तुम्हारा इलिजिबिटी क्राइटिरिया, कैसा ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म को फिल करना पड़ेगा, सारे डिटल्स इन इस वीडियो में डिसकस करने बाले है, चलो, लिट स्टर्ट करने से पहले एक चीज में बता देना चाहतो, इस इस में यूट्यूब चैनल जॉब फॉर यू, जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो, यहां पे जो रेट कलर का दिखाई देगा, यहां पे जाके क्लिक कर देना, इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्र यहां पे जोब लग जाएगा, तो अच्छा होगा, और यहां पे बेसिकली पार्मानेट वसी से ही तुम्हारा सिलेक्शन्स होगा, और यहां पे जैसे प्रोग्राम इन लोग लांच किया है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेंड के लिए है, यहां पे इलिजबल है, फ्र इडिटिल्स तुमको दिखाई देगा, मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, जैसा यहां पे कौन-कौन अप्लाई कर सकते है, 2022-2023 बैच एलिजबल है, ओके ब्रांच के बारे में देखेंगे, तब तुम्हारा मेकानिकेल, मेकाट्रोनिक्स, केमिकेल, इंडस्ट्रियल और प सक्काइन करने के बाद तुमको सारे डिट्रिल्स फल करना पड़ेगा, उसके बाद सामिट करना पड़ेगा, ऐसा है है, और सिलेक्शन फ्रोश्ची्टियोर के बारे में देखेंगे, तब तुम्हारा एप्टिट्टिificación ओगा, दैन तुम्हारा वीडियो इंडर्क्संप होगाँ इस निकल के बाद औरサट के बारो भी में सथिंधी ते निकलक देख सकते हैं पर्पर शेर करेंद कर नहीं उकरें सब्सक्राइब यहां पर apply करने के लिए क्या करना पड़ेगा apply करके जो दिखाय दे रहे यहां पर बेसिकल यहां पर तुमको क्लिक करना पड़ेगा क्लिक करने के बाद क्या होगा तुमको first क्या करना पड़ेगा registrations complete करने के लिए तुमको email ID and password डाल के sign in करना पड़ेगा उसके बद जब तुम्हारे पास उसके पहले तुमको create an account में जाके basically click करना पड़ेगा okay so click करने के बद first तुमको क्या करना पड़ेगा account create करना पड़ेगा account create करने के लिए email address then तुम्हारा first name last name password set करना पड़ेगा उसके बद create account में जाके click करना पड़ेगा जब तुम्हारा account create हो जाएगा उसके बाद तुमको क्या करना पड़ेगा basically जब तुम्हारा profile create हो जाएगा okay तब तुमको यहां पे तुम्हारा basically तुम्हारा name दिखाई देगा जैसा मेरा name है प्रगोति पॉल सो यहां पे basically देख सकतो मेरा name दिखाई दे रहे उसके बाद क्या करना पड़ेगा यहां पे basically suppose मैं graduate इंजिनियर ट्रेंड के लिए apply करना चाहते हो यहां पे apply करके जो दिखाई दे रहे यहां पे basically तुमको click करना पड़ेगा क्लिक करने के बाद क्या करना पड़ेगा choose file में जाके तुमकर basically cb update कर दोट करना पड़ेगा pdf में भीदेख सकतो दौप okay यहां पे उसके बद चूश फाईल में जाके तुमकर cb देने के बाद upload करना पड़ेगा उसके बाद तुम्हारा सारे डिटल्स यहां पर मेंसान करना पड़ेगा जैसा जेंडर डेट बार्थ ओके देन आड्रेस ओके देन पीन कोट ओके आधर कर देन तुम्हारा सारे डिटल्स यहां पर फिल करना पड़ेगा उसके साथ तुम्हारा क्वालिफिकेशन भी देना प कर सकते हैं अ कि अजय करके तुमको भी करना पड़े का आप्र में ऊचल चु के लिए आप रहीं होग्click को काॉन आप भीचेशा पर फिलनु हुआ शोकी परे डिटल्स बादा चुकियों और सॉटलिस्टेट केंडिडेट को इंटर्वीव के लिए बुलाएगा इंटर्वीव तुमारा ओंलाइन होने का चांसे ज्यादा है बट ओफ-लाइन भी हो सकते हैं बट प्रबाइबिलिटी जो है तुमारा ज्यादा हो सकते हैं तुमारा 31st January 2023 उसके पहले तुमको online application form जो बेसिकली में दिखा दिया इस online application form को फिल करने का last date जो है तुमारा 31st January 2023 उसके पहले interested candidate को online application form को फिल करना पड़ेगा आई हूँ मैं सारे डिटल्स कबर कर चुकियो तुम सब वीडियो पासंद लगा तो पैड़ा से लाइक कर देना ऐसा नया जोब का अपड़ेड़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना फिर से आएंगे एक नया जोब ओपोर्चनिटिस से लेके सो बाई टेक केर ओल दविष्ट